Happy Lohri and happy Makar Sankranti guys, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज की जो रेसिपी है वो makarsankranti वाली है, बहुत हेल्पफुल होने वाली है वीडियो। इस इन इसके लास्ट में मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी, तो चैनल पर लास्ट तक बने रहें। बहुत छोटी क्लिप है, बहुत हेल्पफुल होगी। यहाँ पर मैंने लिया है dahi Jamane की recipe. तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है, यही रेसिपी है आज के आज का। हाफ लीटर मैंने लिया है यहाँ पर मिल्क, एकदम उबाल लिया है पंद्रह से बीस मिनट, और छन्नी से ढक कर रख दीजिए ताकि आपकी मलाई की एक अच्छी परत बन जाए। और यहाँ पे मैंने बाउल लिया है, बाउल में शिफ्ट कर लिया है अपने दूध को। और देखिए फिंगर्स के अच्छे से क्लीन करके उसमें मैं डाल रही हूँ। और देखिए आपका फिंगर, दूध उतना ही गर्म होना चाहिए जितना कि आपके फिंगर को, और मतलब कि वो जलन ना दे, आपको फिंगर सहन कर सके। बिल्कुल मेरा फिंगर सहन कर लिया है, उतना ही हमें दूध की गर्माहट चाहिए, ना ही ज़्यादा चाहिए गर्म और ना ही ज़्यादा चाहिए ठंडा। और उसे मैं, मैं एक कैसरोल में डाल रही हूँ। कप कैसरोल के अंदर मैं कपड़े को शिफ्ट कर रही हूँ इसके अंदर, और कपड़े ही डालिए। अगर कैसरोल ना, ये किचन टॉवल है, अगर कप, आप पतीले में जमा रही हैं, कैसरोल नहीं है आपके पास, तो उसके अंदर भी आप कपड़ा या विंटर का वुलन का जो भी होता है ना, उसे ज़रूर डालिए, गर्माहट देगा और अच्छा, गर्माहट से अच्छी जमेगी, क्योंकि बहुत ठंड है ना। तो यहाँ पर देखिए मैं चम, ए, एक चम्मच से कम मैंने यहाँ पर जामन लिया है। जामन बिल्कुल ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत लोग ज़्यादा जामन डाल देते हैं, तो ज़्यादातर हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, ठीक है। और डालकर मैं उसे पूरे तले तक नीचे तक घुमाते हुए आ, उसको चला रही हूँ। जामन डाल दीजिएगा तो फिर दही खट्टी हो जाएगी, अगर जामन भी खट्टा रहेगा तो, तो बिल्कुल ये काम नहीं करना है, इससे हमारा काम बन जाएगा। और देखिए मैंने इसे ढक, ढक दिया है कैसरोल को, और ऊपर से मैंने ढक दिया, लगा दिया है विंटर वाला शॉल। जी बिल्कुल ये विंटर वाला शॉल है। आ, अगर मैं मेरा ट्रिप और टिक अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए मेरे चैनल को रेसिपी के लिए, और क्लिक कीजिए बेल आइकन को फॉर ऑल अपडेट्स के लिए। और यहाँ पे ये टिप की बारी आती है, तो यहाँ पर ले लिया है मैंने हरी मिर्च, इसकी मेरे को, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। आपको ज़रूरत पड़ेगी, अगर आपको लगेगा कि नहीं मेरा दही नहीं जम पाएगा, तो इसे जो हरी मिर्च की डंठल है ना जी बिल्कुल गाइस, उसको क्लीन कट, कट करके क्लीन करके तोड़ के क्लीन करके धो डाल दीजिएगा, इसका जम जाएगा। और यहाँ पे मैं अपने ओ टी जी में इसको मैं डाल रही हूँ। आप गर्म प्लेस पे इसे रखिए, क्योंकि इसे गर्माहट की ज़रूरत है, विंटर है ना तो जमने में थोड़ा टाइम लेता है। और नेक्स्ट डे मैं देख रही हूँ मैं दही, look at this, oh my god, देखिए कितना टेस्टी और कितना मतलब थिक जमा है ये। हिला कर भी दिखा रही हूँ आपको, एकदम पत्थर की तरह एकदम जमा हुआ है ये। और देखिए कट करके मैं दिखा रही हूँ यहाँ पर कितना टेस्टी माउथ मेल्टिंग है ये। और देखिए, और यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ, और ढाबे वाले जमाते हैं ना बिल्कुल वैसा ही मैं कटोरी में रख रही हूँ, बाउल में वैसे सेट कर रही हूँ और मैं कट करके मैं दिखा रही हूँ। बहुत लोग दही में पानी रिलीज कर देता है, इसमें पानी भी रिलीज नहीं हुआ है, मैं दिखा रही हूँ आपको पास से। तो अगर लाइक और शेयर ज़रूर बनता है, और इस हैप्पी संक्रांति में आप हैप्पी बनाइए, dahi जमाइए इसको, मेरे ट्रिक और टिप को फॉलो कीजिए।